नमस्कार, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दही मसाला या फिर छाछ मसाला की रेसिपी। गर्मियाँ बहुत हैं और गर्मियों में हमें मसाला ज़रूर डालकर खाना चाहिए दही और छाछ के ऊपर। ये ऐसा मसाला है जो हमारे पेट को ठंडक देगा और साथ ही आप बच्चों को भी इसे दही या छाछ में मिलाकर दे सकते हैं। उनके जो शरीर में या फिर पेट में किसी तरह की भी गर्मी है या उनको अगर दस्त वगैरह लगे हुए हैं तो डाइजेशन को इम्प्रूव कर देता है ये मसाला। ये पुराने ज़माने से चला आ रहा है मसाला, हमारे घर में खूब बनाया जाता है, दादी नानी इसको खूब बनाया करती थी। तो वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बिल्कुल ट्रेडिशनल है और इसके अंदर तीन चीज़ों के सिवा कोई और चीज़ नहीं डलेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लोहे का तवा लिया है जिस पर की रोटियाँ सेकते हैं और यहाँ पर मैंने डाल दिया है सत्तर ग्राम के करीब जीरा। और जीरा हमने बिल्कुल धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भूनना है। तीन से चार मिनट के अंदर ही आप देखेंगे कि जीरा का कलर चेंज हो जाता है इस तरीके का और उसमें से अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाती है। ये काम बिल्कुल धीमी आंच पर आप करेंगे। आंच कर दीजिए बंद अब और साथ में डाल दीजिए यहाँ पर एक चम्मच भरकर हींग। हींग डालने के बाद थोड़ा सा इसे मिला दीजिए और जीरे को आप तवे पर ही छोड़ दीजिए, क्योंकि धीमी आंच पर हम इसे भून रहे थे तो तवा हमारा ज़्यादा गर्म नहीं है। जो जीरा है वो क्रंची हो जाता है ऐसा करने से। पाँच मिनट बाद आप जीरे को तवे पर से उतार लीजिए और एक प्लेट में फैलाकर बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। जीरा जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी जार में डालेंगे और इसे कुछ सेकंड्स के लिए चलाएँगे तो आप देखेंगे कि बिल्कुल बारीक पाउडर बनकर तैयार हो जाता है जीरे का। आप इस तरीके से जीरे का पाउडर बनाकर भी रख सकते हैं, बस इसके अंदर हींग ऐड नहीं करेंगे तो जीरे का बेहतरीन पाउडर तैयार हो जाता है। इसको हमने एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लिया है पीसने के बाद। अब जिस कटोरी से हमने जीरा लिया था उसी कटोरी से नाप कर हमने लिया है यहाँ पर काला नमक। काला नमक बहुत अच्छा होता है डाइजेशन के लिए। अगर आपके काले नमक में ज़्यादा गांठें हैं तो आप उसे छलनी से थोड़ा सा छान लीजिए। मेरे काले नमक में छोटी मोटी कोई गांठ है तो वो स्पून से आराम से टूट जाती है। इस तरीके से इसे मिक्स करेंगे। लीजिए बनकर तैयार है। बहुत ही हेल्दी होता है यह जीरे का और काले नमक का मसाला। आप गर्मियों में इसे ज़रूर बना कर रखिए किचन में और साथ ही इसको आप किसी भी जार में या कंटेनर में भर कर रख दीजिए, कभी भी ख़राब नहीं होता। ये जब तक ख़त्म नहीं होगा तब तक ख़राब भी नहीं होगा। इस तरीके से डाल देते हैं किसी शीशे के अंदर और इसको हम एयर टाइट करके रख देंगे। और आप इसे जब मन चाहे दही पर डालिए, छाछ पर डालिए या फिर पानी में सिंपल ऐसे भी घोल कर पी सकते हैं। कभी भी बच्चों के पेट में दर्द हो या किसी को भी कोई दिक्कत है पेट की तो फिर आप इसे थोड़ा सा मिलाइए और पी लीजिए। बहुत अच्छा रहता है ये सेहत के लिए। अगर आपको जीरा मसाला बनाने की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ ऐसी डिलीशियस, हेल्दी और यूनिक रेसिपी के साथ। अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्कार।